एकदम सॉफ्ट और एकदम जालीदार बनेगा ये Instant Rava Uttapam. सुबह को नाश्ते में बनाना हो या शाम की हल्की भूख मिटानी हो या फिर बच्चों को लंच बॉक्स में देना हो, ये रेसिपी एकदम परफेक्ट है। तो हाय दोस्तों, मैं कुसुम, स्वागत है आपका Kusum Rasoi में। तो चलिए इस Instant Rava Uttapam को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बैटर बनाने के लिए ना लेंगे एक कप सूजी, तो मोटा या पतला कोई भी ले सकते हैं, और इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। इसी के साथ इसमें डालेंगे आधा कप दही। दही ना खट्टी लेनी है हमें, और इन सबको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अब इसमें डालना है हमें पानी, थोड़ा ड्राई लग रहा है तो हम वन फोर्थ कप के लगभग पानी इसमें ऐड कर लेंगे। अब इतना ही पानी डालेंगे, बाद में अगर ज़रूरत होगी तो फिर और पानी हम इसमें डालेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स कर लें ताकि कोई गुठलियाँ ना रहें और दही सूजी सब कुछ आपस में मिल जाए। तो बैटर की कंसिस्टेंसी ना हमें ड्रॉपिंग रखनी है। देखिए इस तरह से जब गिराएं तो बड़े-बड़े बूंदे गिरे, तो हमें इतना ही गाढ़ा रखना है। अभी इसे पंद्रह से बीस मिनट तक हम रेस्ट करने देंगे और तैयार करेंगे हम एक इसकी टॉपिंग। तो यहाँ मैंने एक बाउल में ऐड किया है बारीक चॉप किया हुआ प्याज, इसी के साथ टमाटर भी डाल देंगे। आपको अगर टमाटर पसंद नहीं हो तो इसे छोड़ भी सकते हैं। और हरी मिर्च डालेंगे चॉप करके, तो जितना स्पाइसी बनाना हो उस हिसाब से डालें मिर्च को। और इसमें डालेंगे एक इंच अदरक, तो अदरक को घिस लें या फिर बारीक चॉप करके डालें। थोड़ा सा कड़ी पत्ता मैंने बारीक चॉप करके डाला है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और यहाँ मैंने डाला थोड़ा सा गाजर ग्रेट करके, आप छोटे पीस में कट करके भी डाल सकते हैं। और यहाँ डाल रहे हैं थोड़ा सा शिमला मिर्च, इसे भी मैंने बारीक चॉप कट कर लिया है। तो कोई ज़रूरी नहीं कि आप सारी सब्जियाँ डालें, जो आपके पास इजीली अवेलेबल हो उसे डाल सकते हैं। सिर्फ प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ता को डाल करके भी इसे बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर और गाजर डाला है ताकि थोड़ा टेस्टी भी बने और हेल्दी भी बने। अभी इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये जो टॉपिंग है ना, जिस समय आपको उत्तपम बनाना हो ठीक उसी वक्त बनाए। अगर पहले से बना करके रखेंगे तो ये पानी छोड़ देगा और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और सॉगी हो जाएगा। तो देखिए सूजी जो है फूल चुका है, इसने पानी को सोख कर लिया है, एकदम गाढ़ा हो गया है ना। तो इसमें हम और पानी ऐड करेंगे ताकि थोड़ा ये पतला हो जाए। तो यहाँ फिर से हम वन फोर्थ कप के लगभग में पानी ऐड करेंगे। बैटर को ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें। तो बैटर की कंसिस्टेंसी ना हमें फिर से ड्रॉपिंग ही रखनी है। अगर ज़्यादा पतला कर देंगे तो पैन में डालते ही चारों साइड फैल जाएगा, इसका अच्छा शेप नहीं आएगा। अब इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और अच्छी तरह से मिला लें ताकि सारे सूजी में वो मिल जाए। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद चलिए अब हम चलते हैं उत्तपम बनाने। तो पैन को हमें हल्का गर्म करना है और गैस के फ्लेम को भी हमें लो टू मीडियम के बीच में रखना है, हाई फ्लेम पे इसे नहीं बनाना है। अब इसके ऊपर हम डालेंगे ये रवा के बैटर को इस तरह से।
तो एकदम पतला भी नहीं करना है और मोटा भी नहीं रखना है। देखिए इस तरह से बनाना है। तो जितना आसानी से पैन में बन जाए उस हिसाब से बना लें। अगर बड़ा तवा होगा ना तो आप एक बार में चार पाँच भी बना सकते हैं। तो बैटर को जैसे ही पैन में डालेंगे ना ये सेप लेने लगेगा। बस हल्का सा इसे फैला करके बराबर कर देना है, इतना ही ज़्यादा चम्मच से फैलाने की ज़रूरत नहीं है। अब इसके ऊपर हम तैयार की हुई टॉपिंग को डाल देंगे। तो जितनी इच्छा हो उस हिसाब से डाल दें। इसीलिए देखिए अभी हमने तुरंत बनाया है तो इसमें पानी नहीं है, नमी नहीं है। अगर पहले से बना के रखेंगे ना तो बहुत गीला हो जाएगा। इसलिए जिस वक्त उत्तपम बनाना हो उसी वक्त इसकी टॉपिंग तैयार करें। तो इसी तरह से हम चारों साइड फैला देंगे और इस वक्त इसके चारों साइड में हम थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अभी तक हमने इसके ऊपर तेल नहीं डाला है और इसे कवर करके धीमी आंच पे हम तीन से चार मिनट तक पकने देंगे या फिर जब तक कि ऊपर से ड्राई ना हो जाए। उसके बाद इसे हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी इसे हमें सेकना है। तो धीमी आंच पे इसे हम दो से तीन मिनट तक और सेक लेंगे ताकि सब्जियों में थोड़ा कलर आ जाए और दूसरी साइड से भी थोड़ा सिक जाए। तो ज़्यादा देर नहीं सेकना है, बस इसे ढक दें और धीमी आंच पे दो तीन मिनट तक पकने दें। तो देखा आपने एक छोटा चम्मच तेल ही हमने यहाँ यूज़ किया है इस उत्तपम को बनाने में और ये हमारा देखिए हेल्दी टेस्टी Instant Uttapam तैयार है। अब इस उत्तपम को अपनी पसंदीदा सॉस या चटनी के साथ सर्व करें। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। इंजॉय करें।